Hello students, today we will learn about a poem which is written by John Keats, A Thing of Beauty इस poem में पोईट में हमें नाचरल ब्यूटी के बार में बताया है जिससे कि हमारा एवरी डे बहुत ही जाधा अच्छा हो जाता है, हमारा हर दिन बहुत सदा ब्यूटिफुल हो जाता है ब्यूटी के साथ जित्ती विमारी problems हैं, वो सब fade हो जाती है अगर हम chant भी करते हैं, पार्ट पूजा करते हैं, तो हमें कितना अच्छा मिलता है, हमारी life कितनी happy हो जाती है जित्ती विमारी life में sadness and drifts होते हैं, वो दूर हो जाते है हम क्यों पहाड़ों में घूमने चाहते ताकि हम एक comfort, एक blissfulness feel कर सके nature का nature हमारे लिए क्या है? एक cool, quiet place है जहा हम बहुत अच्छे सपने लेते हैं हमारी health बहुत अच्छी होती है और हमें क्या मिलता है? mentally peace मिलता है poet ने इसमें हमें बताया है कि man का और earth का क्या connection है? earth man को कैसे happiness दे रही है? हमें कितनी अच्छी memories मिलती है nature के साथ रहकर, nature में रहकर, but man क्या कर रहा है? man इस nature को खराब कर रहा है a thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it never pass into nothingness but will keep a bower quiet for us and sleep full of dreams and health and a quiet breathing students, nature की जो beauty है वो हमेशा हमारे मन में रहती है last time अब जहां भी गूमने गएते, सोचके देखो तो एकदम से सब कुछ वैसे rewind हो जाएगा, हम feel करें कि हम बहाँ पर है तो यह जो एक memory है, वो हमारी कभी भी खतम नहीं हो सकती है यह हमारे मन में रहेगी, यह कभी भी nothingness में, खाली पन में fall नहीं हो सकती है but we'll keep a bower quiet for us and sleep bower means एक pleasant सी जगा, नेचर हमारे लिए क्या है, एक bower है, एक pleasant place है पेड के नीचे बैटने वाली जगा बनी होती है न, cementify strong sea उसको बोलते है bower, तो यह nature हमारे लिए क्या है, एक bower है जहां हम बहुत अच्छी नेन लेते हैं, बहुत अच्छे सपने लेते हैं, हमारी health भी बहुत अच्छी होती है and जो breathing है, वो भी बहुत अच्छी होती है therefore, on every morrow, morrow means morning and withering तो क्यों हमारी mornings अच्छी होती है, because of the nature nature क्या है, एक flowery band है, जिसने earth और हमें tie किया हुआ है, bind किया हुआ है a flowery band to bind us to the earth और यह flowery band हमें क्या दे रहा है, memories दे रहा है, joy दे रहा है एक object of beautification बता रहा है, हमारी life को contented बना रहा है, बहुत अच्छी बना रहा है spite of dependence, dependence means sadness, spite of dependence of the inhumane death, of the noble nature of the gloomy days अब human क्या कर रहा है, यह अच्छे दिनों को dependence में लेके जा रहा है, उदासी में लेके जा रहा है अपने inhumane death, death means lack of good souls बुरे लोग, बुरे करम कर रहे हैं, बुरे काम कर रहे हैं, जला रहे हैं नेचर को deforestation कर रहे हैं, पेड काट रहे हैं, जहां दिल कर रहे हैं, घर बना रहे हैं जित्ते भी natural resources हैं, उनको uselessly use कर रहे हैं और gloomy days means बुरे दिन ला रहे हैं मतलब कि हमारे जो बुरे ways हैं, बुरे धंग हैं नेचर के साथ काम करने के लिए हमारे अच्छे दिनों को gloomy days में लेके जा रहे हैं Of all unhealthy and odakon ways, again odakon ways मी मतलब dark ways, गलत काम made for our searching, yes in spite of all, some shape of beauty moves away the pale चाहे हम जितने मर्जी बुरे काम कर रहे हैं, बट हमारी जो earth है, वो क्या कर रहे हैं? move away कर रहे हैं, pales को, dark clouds को दूर कर रहे हैं चाहे हम जितना मर्जी बुरा काम कर रहे हैं, बट हमारी nature उन बुरे कामों को ठीक कर रहे हैं From our dark spirit, such the sun, the moon, old tree, young, sprouting a shady boon for simple sheep and such daffodils, daffodils flower का नाम है, with the green world they live in and clear rills, rills means small streams, that for themselves a cooling covert make अब हमें nature की अच्छाई का कहां से पता चल सकता है, sun से, sunrise and sunset कितने beautiful होते हैं, moon, moon कितना calming, कितना cooling होता है हमारे जो young trees होते हैं, वो कितने fresh and up होते हैं, old trees कितने shady होते हैं, sprouting shady boon तो कितनी प्यारी छाए हमें मिर्देन पेडों के नीचे, sheep हमें क्या देती हैं, wool देती है and daffodils, flowers हमें क्या देते हैं, खुशबू देते हैं, green world हमें क्या देता है, अच्छी oxygen देता है pollution free world मिलता है, clear rills हमें क्या देते हैं, cooling covarts देते हैं, अभी cooling covarts क्या होता है streams या rivers के पास में चुट-चुटे bushes होते हैं न, plants होते हैं, वहां बैट कर हमें, जो वो एक cooling सी feeling आते हैं, खंड-खंड हवा मिलती है that freshness is called cooling covart, giants the hot weather, the mid forest break, तो यह cooling covart हमें क्या करते हैं, hot weather के against हमें protect करते हैं, rich with sprinkling of fair musk rose blooms, तो अगर हम जंगल में जाते हैं, तो वहां हमें कितनी अच्छी एक fragrance ही आ रही होती है, तो यह fragrance किस चीज की होती है, musk rose की होती है, depending वहां किस तरह का फ्ला है, but forest में भी जाकर एक अलग सी हमें feelings मिलती है, तो वह किस वज़े से मिलती है, nature की वज़े से मिलती है, and such too is grandeur of the domes, अभी क्या है, यह पूरी जो हमें अच्छाई मिल रही है nature से, यह क्या है, एक शान है, grandeur है nature का, जो कि वह human being को दे रही है, last four lines students, we have imagined for the mighty dead, all lovely tales that we heard or read, an endless fountain of immortal drink, pouring onto us from heaven's blink, यहां poet बताना चाहते हैं कि, जितने भी powerful और brave men थे, उन्होंने noble noble deeds किये थे, वो क्या थे, हमारा अब past बन चुका है, वो मर चुके है, that means हर किसी ने मरना ही है, he refers to the beautiful stories of great men, that we have either read or heard, उन्होंने बताई है stories, beautiful stories, जो हमने बच्छपन में पढ़ी या सुनी हो, these stories are beautiful because they have an indeligible impression on us, यह stories क्यों अच्छे हैं, क्योंकि इनका बहुत अच्छा impression हम पर है, जो कि हम कभी जुटला नहीं सकते हैं, जो हम कभी भूल नहीं सकते हैं, अब endless fountain क्या है, endless fountain है, कि जो nature चीजे हमें दे रहे है, immortal drink हमारे लिए इस टाइम पर क्या है, पानी, पानी को हमें pollute नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो ये immortal drink है, ये हमारे लिए क्या है, joy for us है, जो कि कभी नहीं खतम होने वाला है, एक ऐसा joy है, एक ऐसी happiness है, जो हमारी life को आगे, और अच्छा बनाएगी. Poetic devices, students, I have already made a video on poetic devices, before coming here, please go through that video, so that you can understand what is the meaning of each and every poetic device. So, first poetic device here is metaphor. i.e., bobek white, sweet dreams, flowery band, unhealthy and odakon ways, the pale, dark spin, endless fountain of immortal drink. Transferred epithet, i.e., unhealthy and odakon ways, gloomy days, elitration, noble nature, cooling coward, band to bind. personification, inhuman dearth of noble nature, defodels, rills, that for themselves, a cooling coward, make against the hot season. Then is metatomy, i.e., hot season, green world, archism, morrow, oxymoron, the mighty dead, imaginary, flowery withers, shady boon, green world, clear rills, cooling covert, grandeur of domes, endless fountain of eternal drink, and symbolism is simple sheep. put forth and